प्रश्न आपको शायद दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे दिया रहा है कि जो सीरीज हम लोग पढ़ रहे हैं पूरी तरह से एनसीईआरटी पैटर्न पर सीटेट के जो पेडालॉजी के प्रश्न होते हैं गणित के, उन प्रश्नों के आधार पर है। अगर एक बार इस प्रश्नों को आप हल कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपको जो गणित का डर है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। और अगर आपको गणित से डर लगता है या गणित में अगर आपको समस्या होती है तो पंद्रह नंबर ये आपके फिक्स होते हैं। माने अगर पंद्रह नंबर आपने पेडालॉजी के तैयार कर लिए तो आपकी ये नंबर कहीं भी बाहर नहीं जाने वाले। तो जब आपको ये बात विदित और स्पष्ट है कि पंद्रह नंबर हमारे बाहर नहीं जाएंगे तो हमें अभी से पढ़ना चाहिए। आपके सामने प्रश्न है कि भिन्नों की तुलना पढ़ाते समय जिसमें अंश समान है, जैसे तीन बटे पाँच और तीन बटे सात, रोहित कोई लड़का है, प्रतिक्रिया थी चूंकि अंश समान है और सात पाँच से बड़ा है तो तीन बटे सात तीन बटे पाँच से बड़ा है, यह बताया गया। तो आप लोग को ये बताना है कि इसमें से कौन सा विकल्प सही होगा। तो जो लोग लाइव देख रहे हैं फटाफट बताएं कि कौन सा विकल्प सही है। अब आप बताएं कि कौन सा विकल्प इसमें से सही होगा। सभी लोग देखिए, यहाँ पे जो अध्यापक हैं उनके द्वारा बताया गया है कि तीन बटे पाँच तीन बटे सात, इन दोनों में अंश समान है और इसमें सात बड़ा है पाँच से, इसलिए बच्चों ने बताया कि तीन बटे सात बड़ा है। तो इसमें से कौन सा विकल्प को सही करना है, आप लोग फटाफट कमेंट करके बताएं जो वीडियो को लाइव देख रहे हैं E-Learning With Durgesh के साथ। देखिए यहाँ पर है, रोहित तुल्य भिन्नों की अवधारणा नहीं जानता, रोहित ने अच्छी तरह से अभ्यास नहीं किया है, रोहित को भिन्नों का परिणाम की समझ नहीं है, रोहित अंश और हर की अवधारणाओं को नहीं जानता। आपको और हमको एक बात विदित होना चाहिए, एक बात यहाँ पूरी तरह से स्पष्ट होना चाहिए कि रोहित को तो एक बात तो स्पष्ट है। क्या चीज़ स्पष्ट है कि तीन सात पाँच से बड़ा है, इस आधार पर उसने यह बता दिया कि भिन्न कौन सी बड़ी है। तो हम और आपको ये कहना, ये समझना चाहिए कि इस प्रकार जो प्रश्न का आंसर होगा वह क्या होगा, ये ए इसका राइट आंसर होगा। तो जितने लोगों ने ए बताया था, मतलब पहला विकल्प बताया था, उन सभी के उत्तर पूरी तरीके से सही हैं। कैसे सही हैं एक बार मैं और आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि देखिए रोहित तुल्य भिन्नों की अवधारणाएं नहीं जानता, मतलब यदि आप लोग कॉपी कलम लेकर बैठा हो तो लिख लीजिएगा, यदि किसी भी दिए गए दो भिन्न के अंश बराबर हो, दो या दो से अधिक, अगर अंश बराबर हो, अगर अंश बराबर हो तो जिस भिन्न का हर छोटा होगा वह भिन्न बड़ी होगी, यह बात जानते रहेगा। वह इस अवधारणा से परिचित नहीं था। हम लोग को क्या बताना है कि जो रोहित था वह किस अवधारणा से परिचित नहीं था, कि जब किसी दो भिन्नों में, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, जब किसी भी दो भिन्नों में अंश बराबर हो, दो या दो से अधिक भिन्नों में अंश बराबर हो, तो जिस भिन्न का हर छोटा होता है वह भिन्न बड़ी होती है, यह बात आपको जानते रहना चाहिए। इस प्रकार दिए गए प्रश्न का उत्तर ए इसका राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। आपके सामने अगला प्रश्न आ गया। अगला प्रश्न आप ध्यान से देखिएगा। अगला कह रहा है कि भिन्नों की अवधारणा से परिचित करने के लिए शिक्षक किससे शुरुआत कर सकता है। आपके सामने चार विकल्प दिख रहे हैं और अभी चारों विकल्प आपको ये बताना है, आप अगर एक अध्यापक होते तो आप कैसे समझाते। बताइए फटाफट, सभी लोग बताएं, जवाब दिया करें। सभी लोग कमेंट करके अपने जवाब दें, क्योंकि जब आप जवाब देते हैं तो कई चीज़ें क्लियर करते हैं। आप कितना सोचते हैं, कितना समझते हैं, उन सभी बातों का पता चलता है। तो बस और कोई लोग लाइए जो लाइव में जवाब दे सकें। देखिए, जवाब देना सबसे बड़ी बात है कि आप तैयारी कर रहे हैं। देखिए, अगर भिन्नों की अवधारणा से परिचित कराना है तो वहाँ उन्हें बच्चों को जैसे यहाँ पे दिया गया है कि ए बटे बी के रूप में भिन्न लिखना जिसमें बी जीरो ना हो, तो ये परिमेय हो गया। ये क्या है? ये परिमेय की बात कर रहा है। किसकी? परिमेय की बात कर रहा है। तो ये विकल्प गलत हो गया। संख्या रेखा पर भिन्न का पता लगाना, ये भी गलत हो गया। फिर क्या रहा है, विभिन्न भिन्नों के अंश और हर को पहचान करना, ये भी गलत है, क्योंकि यहाँ पे शिक्षक को भिन्न की अवधारणा से परिचित कराना है। किससे? भिन्न की अवधारणा से। तो यहाँ पर अगर आपने विकल्प का चयन दूसरा किया है, इसका मतलब आपने उत्तर सही दिया है। माने जितने लोगों ने विकल्प बी बताया था उन सभी के उत्तर पूरी तरीके से सही थे। तो बिना देरी बिना गलती के आप लोगों ने इतने अच्छे तरीके से समझ लिया, लगभग सभी लोगों ने इसका उत्तर बी बताया है। तो आपका कॉन्सेप्ट मुझे लगता है कि क्लियर हो गया होगा कि कैसे आपने किया, कि भिन्नों की अवधारणा से परिचित कराने के लिए कैसे शुरुआत करते हैं। इसका एकदम राइट आंसर है उनके आसपास की वस्तुओं के भिन्न के भागों को पहचान करना। क्लियर? एनी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, सभी लोग फटाफट पूछ सकते हैं, क्योंकि कोई समझ में ना आए तो पूछ सकते हैं। मैं आगे बढ़ जाऊंगा तो फिर मैं आगे डिफाइन करूंगा, क्योंकि आपके सिलेक्शन के लिए यह आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और प्रीवियस ईयर पेपर के है प्रश्न जो आपके लिए रामबाण ये काम करे, गणित कितना भी पढ़ ले, जब तक प्रीवियस ईयर पेपर को नहीं खंगालेंगे तब तक आप सिलेक्शन के नज़दीक नहीं पहुंच सकते। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न ध्यान से पढ़िएगा, समझिएगा। यहाँ पे कह रहा है कि बच्चे के पर्यावरण में जो वस्तु लुढ़कती है, लुढ़कती है, फिसलती है, उन पर कक्षा में चर्चा करें। कुछ कुछ वस्तु ऐसे लुढ़कती है, कुछ है फिसलती है, उन पर कक्षा में क्या करना चाहिए, मैं चर्चा करना चाहिए। बच्चों को उनके आकार देखने में और समझने में कैसे कुछ वस्तुएं लुढ़कती हैं, कुछ फिसलती हैं, और ये कहाँ दिया गया है, गणित के जादू में, एनसीईआरटी कक्षा दो में। तो आप बताइए, एनसीईआरटी की जो कक्षा दो की पाठ्य पुस्तक में इस तरह का सुझाव समझने में शिक्षक की क्या मदद कर सकती है, क्या सहायता कर सकती है। सभी लोग फटाफट कमेंट करें और कमेंट करके जवाब दें। जो लोग लाइव हैं वो कमेंट करके अपना प्रेजेंट कर दें, ताकि मैं विथ नेम आप लोग को जानता रहूं कि कौन-कौन इस कक्षा में भी प्रेजेंट होकर पढ़ रहा है, कौन-कौन इस वीडियो को बाद में देख रहा है। तो जैसे जुड़िएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और लाइक करने के बाद सब्सक्राइब करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। यह आप सभी का कर्तव्य है जितना मेरा है।
तो बताइए। चलिए सी जी आप भी हैं, पूरा नाम तो नहीं दिख रहा है तो समझ में नहीं आता ना। आइए यहाँ पे हम लोग बात करते हैं। देखिए कि बच्चों को लुढ़कती और फिसलती चीज़ों पर चर्चा करना चाहिए, उसका उद्देश्य क्या होगा? आसपास की चीज़ों में बच्चों का ध्यान आकर्षित होगा? जी नहीं। चर्चा करना गणित कक्षा की सर्वश्रेष्ठ युक्ति है? जी नहीं, ऐसा तो नहीं है। बहुत चर्चाएं बहुत परिप्रेक्ष्यों की कक्षा में स्थान देती है, ये भी गलत है। यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वह ए है। जितने लोगों ने ए बताया है उन सभी के जवाब पूरी तरीके से सही है, क्योंकि निदर्शन से संपूरित रचनाएं विद्यार्थियों की संकल्पनाओं को बेहतर तरीके से समझने में मदद करती है। जैसे मैं ये आपको समझाऊं कि वृत्त कैसा होता है, वृत्त कैसा होता है, मैं कह दूं रोटी जैसा होता है, जैसा रोटी होता है वैसा होता है। जितनी महिलाएं इस वीडियो को लाइव देख रही हैं वो तुरंत समझ जाएंगी इसका मतलब वृत्त कैसा होता है, गोला। नहीं, हम जब रोटी बनाते हैं तो नक्शों का बनता है, मतलब कभी ऐसे बन जाएगा, कभी ऐसा बन जाएगा, मतलब जैसे नक्शा होता है वो कई अलग अलग देशों का नक्शा बनता है। इसलिए मैंने महिला शब्द का प्रयोग किया क्योंकि उनके सामने या आपके सामने जैसे हम ये कहते हैं कि रोटी बन रही है तो रोटी कैसी बन रही है, गोल बनती है। तो यहाँ पर हम वस्तु लुढ़कती फिसलती आदि जब वस्तु का एक उदाहरण देते हैं तो उनके दिमाग में जो गणित का छवि बनता है वो स्पष्ट रूप से बन पाता है। इसलिए यहाँ पर हम लोगों ने जो देखा वो पूरी तरह से समझ लिया कि रोटी का मतलब ये गोली होती है। तो यहीं पर इस बात को दिया एक कक्षा दो में जो गणित पढ़ाने का उद्देश्य है, जहाँ पे चीज़ें लुढ़कती हैं फिसलती हैं समझाया गया, उसका एकमात्र उद्देश्य है कि बच्चों के दिमाग में उसकी क्या बन जाएगी, छवि पूरी तरह से स्पष्ट रूप से बन जाएगी। हम बढ़ रहे हैं आगे प्रश्न की तरफ। उम्मीद करते हैं टॉपिक आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न आपके सामने शायद आपको दिख रहा होगा कि एनसीईआरटी की कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक, जिसे हम गणित के जादू के नाम से जानते हैं, इस तरह से शीर्षक है कबाड़ी वाला, भोपाल की शहर, दुनिया कुछ ऐसी दिखती है। ये क्यों रखा गया, माने जो उनके जो पाठ के नाम है ऐसा क्यों रखा गया है? कबाड़ी वाला, भोपाल की सैर, जौनपुर की सैर, दुनिया कुछ ऐसी दिखती है। इस पाठ को इन नामों से रखने का सबसे प्रमुख उद्देश्य क्या है, बताइए आप लोग। इस नाम से इनका रखने का एकमात्र उद्देश्य क्या है? सभी लोग अपने जवाब दिया करें, जब आप जवाब देते हैं, देखिए मेरा उद्देश्य केवल विकल्प बताना नहीं है, हमें उन तथ्यों को आपके सामने खोल कर रखना है। भविष्य में अगर ऐसे जुड़े प्रश्न आए तो आपके गलत ना हो, इस बात का आपसे ज़्यादा हमें ख्याल रखना है। बताइए आप लोग।
कह रहा है कि उन्हें अलग से समझाने के लिए, ये बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया है, जी नहीं। फिर कह रहा है पाठों में गणितीय विषय वस्तु का अनुमान लगाने के लिए विद्यार्थियों को चुनौती देने के लिए, ये भी नहीं है। कबाड़ बेचना और यात्रा करने के बारे में जानने के लिए, ये भी गलत है। तो यहाँ पे सही क्या है? जो दैनिक जीवन है, क्योंकि आपने अगर एनसीएफ 2005 पढ़ा होगा तो वहाँ पे आपने एक बात सीखा होगा कि दैनिक जीवन को कक्षा से जोड़ना, कक्षा को दैनिक जीवन से जोड़ना, यह हमारा एनसीएफ 2005 कहता है। इसीलिए जितने लोग भी पेड क्लास के वो लोग ये बात जानते रहे कि शिक्षण आपको नहीं पढ़ना है, केवल आपको, जी हाँ डेली क्लास है, तो आपको इतना चीज़ें पढ़ना है कि अगर आपने एनसीएफ 2005 एक बार क्लियर कर लिया तो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। एनसीएफ 2005 कहता है कक्षा के ज्ञान को बाहर की दुनिया से जोड़कर पढ़ाना। जब हम कक्षा ज्ञान को बाहर की दुनिया से जोड़कर पढ़ाते हैं तो बच्चों की समझ कैसे विकसित हो, हम उन शब्दावली का, उन शब्दों का ऐसा प्रयोग करते हैं ताकि उन्हें ये सारे कॉन्सेप्ट उनके दिमाग में बन जाए। जैसे अगर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, जैसे मैं गणित पढ़ा रहा हूँ, मुझे कोई उदाहरण देना हो, या मैं पर्यावरण पढ़ा रहा हूँ, आपको कोई एग्जाम्पल देना हो, अगर मैं अमेरिका का एग्जाम्पल दूँ और दूसरी तरफ एक आपके गांव का एग्जाम्पल दूँ, कौन सा एग्जाम्पल आपको सबसे सही, सबसे पहले, सबसे बेहतर समझ में आएगा? तो जरा कमेंट करके बताएं, जो लोग लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएं कि आपको कौन सा एग्जाम्पल सबसे सही, सबसे पहले समझ में आएगा और क्यों आएगा। बताइए कारण क्या है उसका, कमेंट करके बताइए। देखिए गांव का, देखिए गांव का, गांव का क्यों समझ में आएगा? क्योंकि हम अपने आसपास की चीजों को जल्दी समझते हैं। जैसे अगर मैं कह दूं आपका घर कैसा है तो मुझे तो नहीं पता, लेकिन आपके दिमाग में तुरंत बन गया आपका घर कैसा है। जैसे मैंने कहा कि आपके पापा का नाम क्या है, तुरंत आपके दिमाग में आपके पापा का चित्र बन गया। आपके घर का दरवाजा कैसा है तो आपको पता चल गया कि आपका दरवाजा कैसा है, कि मुझे नहीं पता, आपको पता चल गया कैसा, क्योंकि आपके दिमाग में उसकी तुरंत छवि बन जाती है। इसलिए एनसीएफ 2005 ये कहता है कि हमें बाहर की दुनिया कक्षा से जोड़कर पढ़ानी चाहिए, जीवन से रिलेटेड होनी चाहिए, और हमें ऐसे एग्जाम्पल देना चाहिए जो उनके आसपास हो, जिन्हें उदाहरण को महसूस कर सके। अच्छा शिक्षक वो नहीं है जो अच्छा पढ़ाता है, अच्छा शिक्षक वो है जो अच्छा समझाता है। इस बात को आप लोग भली भांति जानते रहिएगा। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। कोई दिक्कत, कोई समस्या तो नहीं है ना? कोई डाउट हो पूछ सकते हैं। दस बार पूछेंगे, दस बार बताऊंगा कि मैं आपके सिलेक्शन के लिए पढ़ा रहा हूँ, टाइम पास करना मेरा उद्देश्य नहीं है।
अगला प्रश्न है, गणित करने की युक्ति के रूप में सवाल हल करना शामिल है। तो सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएं क्या होगा। गणित करने की युक्ति के रूप में सवाल हल करना में शामिल है, किसमें शामिल है बताएं आप लोग, सभी लोग फटाफट। देखिए आप लोग अगर पेड क्लास से जुड़े हो तो आप लोग इस बात को भली भांति समझना पड़ेगा कि आपको एक बार मैथमेटिक्स पढ़ लीजिए लेनी दुर्गेश, उसके बाद आपको प्रीवियस ईयर पेपर के जो प्रश्न है अगर उन्हें तोड़ कर समझा दिया जाए, क्योंकि परीक्षा में जो प्रश्न आते हैं हमेशा नए लगते हैं और जब नए लगेंगे हमें लगता है सर कैसे किया जाए। आइए देखते हैं, आप लोग अपने अपने जवाब कमेंट करते रहें, क्योंकि जब समझाना होता है तो वहाँ पे देखिए गणित करने की जो युक्ति के रूप में सवाल हल करना शामिल है। व्याख्या पर पहुंचने के लिए संकेतों का प्रयोग, जी नहीं, ये गलत हो गया। अब, अब व्यापक अभ्यास, देखिए हाँ ये तो बात सही है कि अभ्यास भी ज्यादा हो, प्रश्न भी ज्यादा हो, लेकिन यहाँ पे गणित करने की युक्ति के रूप में सवाल हल करना शामिल है। तो ये इसका जो राइट आंसर होगा वो ज्यादातर लोगों ने सही बताया है। वो क्या है? क्रियाकलाप पर आधारित उपपाठ। क्रियाकलाप पर मतलब जब हम सवाल दे, जब हम पढ़ाएं, तो जो उनकी युक्ति हो वो क्रियाकलाप पर हो, जैसा भी मैंने कुछ देर पहले आपको बताया था। एग्जाम्पल देकर जब मैं बता रहा था, मैंने एक बात स्पष्ट करना चाहा वहां पे कि जो सवाल हल करने की युक्ति होती है वो हमारी क्रियाकलाप पर, तो हम जल्दी सीखते हैं। जैसे अगर आप छोटा सा मैं एक आपको एग्जाम्पल दूंगा, शायद आपको समझ में आ जाए। एग्जाम्पल यह है, अगर कोई डॉक्टर के घर पैदा हो जाता है उसे सुई लगाना जाता है, अगर कोई बड़े के घर पैदा हो जाता है तो छोटे मोटे कील गाड़ना उसे आ जाता है, राजगीर घर कोई पैदा होता है, क्योंकि हम देखते देखते सीखते हैं, क्योंकि हमारे आसपास <clears throat> जब क्रियाकलाप होता है तो वहां पर हम उसे देखकर सीखते हैं, महसूस करते हैं। तो यही चीजें हमारे गणित के साथ होती है। अच्छा टीचर वो नहीं है जो गणित पढ़ाता है, अच्छा टीचर वो जो गणित समझाता है। और एनसीएफ 2005 ये कहता है कि प्राथमिक कक्षा में हमें क्या करना है, सिखाना है, पढ़ाना नहीं है, रटाना नहीं है, मारना नहीं है, याद नहीं कराना है, करके सीखने पर बल देता है। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, ए इसका राइट आंसर होगा, ए इसका सही जवाब होगा। क्लियर? मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगर यहां से किसी के मन में कोई डाउट हो तो आप पूछ सकता है, क्योंकि आप सिलेक्शन के लिए पढ़ने आ रहे हैं, यह बात आपको हमसे ज्यादा विदित होना चाहिए। ठीक है, चलिए तब आगे चलते हैं हम। एक सवाल आपके सामने है और आपको दिख भी रहा होगा कि प्राथमिक कक्षाओं में आकार और स्थान की समझ को विकसित करने के लिए निम्नलिखित कार्यों को क्रम से लगाइए। तो आप लोग जो लोग लाइव देख रहे हैं वो इन सभी को क्रम से लगाएं।
चलिए यहाँ पे हमने देखा प्राथमिक कक्षा में आकार और स्थान को विकसित करने के लिए। तो यहाँ पे मैं आ, कुछ चीज़ें स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि सबसे पहले क्या होगा कि बच्चों को कैसा दिखाएंगे, कौन सी आकृति उन्हें दिखाना पसंद करेंगे। आइए मैं आपको बाई मेथड समझाता हूँ कि उन्हें कैसे आप समझाएंगे। तो जैसे हम लोग उन्हें सबसे पहले दिखा दिए कि ये क्या है, ये कौन सी आकृति है, ये आकृति कैसी है, ठीक है, ये आकृति कैसी है। तो इन चीज़ों के बारे में हम लोग क्या करेंगे, बच्चों से सबसे पहले चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले बच्चों को हम 2D आकृति दिखाएंगे। 2D का मतलब क्या होता है, माने ऐसी आकृतियों से बच्चों का हम परिचय कराएंगे जो जिनकी दो भुजा है, मतलब लंबाई चौड़ाई हो, माने दो हो। मेरी बात को समझते चलिएगा, माने 2D हो। कैसी आकृति हो, 2D आकृति हो, क्योंकि पहले 2D तो सीखेगा बच्चा। जैसे कह दिया सर स्कूल का दरवाजा, स्कूल का दरवाजा कैसा है, समझ रहे हैं आप लोग ना, घर कैसा है। तो दरवाजा और खिड़की जब बच्चों को पढ़ाते हैं तो बच्चा ये नहीं समझता कि मैं वृत्त, वर्ग, घन, घना, आयत पढ़, वही समझता चौकोर है बस। वो सभी चतुर्भुज को चौकोर समझता है, सभी गोली वस्तु को वृत्त समझना, वृत्त को गोला वस्तु समझना शुरू कर देता है। तो इस प्रकार बच्चों को सबसे पहले क्या करेंगे हम, यहां पर हम 2D आकृतियों को छांटने का काम करेंगे सबसे पहले। उसके बाद 2D आकृतियों की भुजाओं और शीर्षों का अवलोकन करते उनकी विशेषता का मिलान करने कहेंगे। उसके बाद क्या करेंगे कि भैया इसकी विशेषता क्या क्या वो बताओ, माने कौन दो टांग वाला है, कौन तीन टांग, कौन चार टांग, कौन पांच टांग। तो उन्हें हम ये बताएंगे, पहले वो 2D जान जाएगा 2D किसमें, जिसमें दो ही चीज दिख रही है, जो समतल हो पूरा, जैसे साइकिल का टायर वो समतल है, क्रिकेट का गेंद नहीं, साइकिल का टायर, तो दोनों में उसको डिफरेंस समझ में आना शुरू हो जाएगा। फिर उसमें भुजाएं कैसे गिनेंगे, फिर उसके बाद उनके विकर्ण गणना करना। अब जैसे उसमें भुजा कैसी है, शीर्ष कहाँ है, देखिए शीर्ष है, ये भुजा है, ये ये आपकी क्या होगी, शीर्ष हो गई, फिर ये भुजा हो गई, फिर ये विकर्ण हो गया। इनके विषय में क्या करेंगे, बच्चों से हम चर्चा करेंगे। फिर फिर क्या करेंगे, उनकी विशेषताओं में सहज बुद्धि का वर्णन करेंगे। तो हम पहले क्या करेंगे, पहले इस प्रकार इसका जो विकल्प होगा वह दूसरा इसका राइट आंसर, ठीक है। और वान हेले का जब हम आपको जब थियरी पढ़ा देंगे कि एक ही थियरी आपको पढ़नी है वान हेले की, तो वहाँ पे इस चीज़ को हम और स्पष्ट कर देंगे। जो वान हेले की थियरी आपके सिलेबस में है और सीटेट में कई बार पूछा जा चुका है वान हेले, तो वहाँ पे हम और अच्छे से इसको स्पष्ट कर देंगे। तो जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर भी बताया था उन सभी के जवाब पूरी तरीके से सही है। जरा कमेंट करके पूछ लें, जिसको डाउट हो, जिसको कोई चीज़ समझ में ना आया हो, तो फटाफट आप लोग पूछ लें।
चलिए हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तब यहाँ पे एक छोटा सा प्रश्न आपके सामने आपको दिख रहा होगा, गणित में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या है? तो बताइए सभी लोग कमेंट करके कि जो गणित में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या है। बहुत ही आसान प्रश्न है, मैं चाहूंगा कि जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे सभी इस प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। आसान प्रश्न है, लेकिन फर्क इतना है कि आपको जवाब देना है और एनसीईआरटी के आधार पर देना है। सभी लोग फटाफट जवाब दें जो लोग लाइव देख रहे हैं। देखिए उत्तर देने से एक बात तो स्पष्ट हो जाता है कि हम आप ये जान पाते हैं कि प्रश्नों को हल कैसे करना है, परीक्षा हल में होते हम कौन से विकल्प का चयन करते हैं। गलती हो जाएगी तो मैं यहाँ बताने के लिए हूँ, मेरा काम ही तो यही है। लेकिन हाँ, आपका पहला टारगेट है कि सिलेक्शन, तो आपको यहाँ गलती करेगा, परीक्षा हॉल में गलती ना हो। देखिए यहाँ पे क्या होगा, गणित में निदानात्मक परीक्षण का होता है प्रगति पत्र को भरना, ये तो कुछ नहीं होगा। ठीक, अब आइए देखते हैं सनातन परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र की योजना बनाना, ये भी नहीं है। अभिभावकों की प्रतिपुष्टि फीडबैक देना, ये तो नहीं, ये तो उनके लिए क्या है, कल मैंने इस बारे में पढ़ा था। बच्चों की समझ में निहित रिक्तियों को जानना चाहिए, माने बच्चों में क्या दिक्कतें आ रही हैं। जैसे जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो बीच बीच में मैं ये पूछता हूँ कि आपको डाउट हो तो पूछ लीजिए, कमेंट कर लीजिए, ये क्लास आपके लिए चल रही है लाइव, तो इसलिए मैं पूछता हूँ ताकि मैं आपके जो रिक्तियाँ हैं, जो आपकी जिज्ञासा है, जो आपकी कमी मेरे द्वारा पढ़ाई में जो कमी आ रही वो आप बताएं, मैं उसका क्या कर सकूँ, निदान कर सकूँ, उसका उपचार कर सकूँ। इसीलिए मैं बीच बीच में पूछता रहता हूँ, क्लियर हुआ तब मैं आगे बढ़ूँ। ऐसा पूछने का एकमात्र उद्देश्य यही होता है ताकि मैं आपके जो कॉन्सेप्ट है उसको भली भांति तरीके से क्लियर कर सकूँ। तो कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, वरना फिर मैं आगे बढ़ूँ अगले प्रश्न की तरफ। उम्मीद करता हूँ ऐसे कोई डाउट तो नहीं होगा। फिलहाल अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं। ठीक, चलिए हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, शायद आप दिख रहा होगा कि क्षेत्रफल की अवधारणा से परिचित कराने के लिए एक शिक्षक को किस चीज़ से शुरुआत करना चाहिए। आराम से आप जवाब दीजिएगा, बहुत ही आसान प्रश्न। मतलब आपको क्या पढ़ाना है, क्षेत्रफल पढ़ाना है, इसे हम एरियाज कहते हैं। हम एरिया कैसे पढ़ाएंगे बताइए, सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएं कि हम एरिया कैसे पढ़ाएंगे। देखिए पहले मैं आपको बता दूं कैसे विकल्पों को छांटा जाता है परीक्षा हॉल में। तो आय जो आयत की लंबाई और चौड़ाई का पता लगाना, आयत के क्षेत्रफल सूत्र, सूत्र का प्रयोग नहीं करना है, ये विकल्प तो गलत। आगे चलते हैं, इकाई वर्ग की गणना की सहायता करना। तो परिचित कराने के लिए हमें इकाई वर्ग और गणना नहीं बच्चों कराना है, इसलिए एनसीएफ 2005 के आधार पर।
आगे देखते हैं, भिन्न आकारों की आकृतियों का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए सूत्रों का स्पष्ट करना। देखिए मैंने आपको पहले बताया सूत्र का भी प्रयोग हमें नहीं करना है। अब आता है जो आपका मेन उत्तर, वो है ये कि हथेली, पत्ते, पेंसिल, नोटबुक आदि विभिन्न वस्तुओं की सहायता से किसी आकृति की क्षेत्रफल की तुलना करना, माने कौन ज्यादा स्थान घेरती है, कौन ज्यादा स्थान लेती है, इस बात को बच्चों को समझाना। और जब बच्चे समझने लगेंगे तो धीरे-धीरे जान जाएंगे इसकी अवधारणा की क्षेत्रफल का मतलब ये है कि कोई वस्तु जितना रखते हैं, जितना स्थान घेरती है, हम उसे क्षेत्रफल कहते हैं। लेकिन इसको समझाने के लिए पहले हथेली दिखाएंगे, बताइए किसकी हथेली बड़ी है, अध्यापक की और बच्चों की। सीधी सी बात है, अगर आप अध्यापक या अध्यापिका है तो आपकी हथेली बड़ी होगी उम्र के हिसाब से, तो प्राथमिक कक्षा के बच्चे की छोटी होगी। तो एक अवधारणा समझ में आया। फिर सभी बच्चों को हथेली दिखाएंगे, कहेंगे किसकी छोटी किसकी बड़ी है, तो बच्चे कहेंगे सर राम की बड़ी है, मोहन की छोटी है, सोना का छोटा है, दीपा का छोटा है, सीता गीता का छोटा है, राहुल का बड़ा है। ऐसे जब बच्चे बताते हैं तो एक बात स्पष्ट होता है कि वो इनमें प्रतिस्पर्धा कर पाते हैं किसकी हथेली बड़ी है। और जब हथेली बड़ी है तो वह क्या होगा, इसका मतलब वो अभी थोड़ा सा क्षेत्रफल की अवधारणा समझे, जो आपको पूरी तरह से भी आगे समझाना है। फिर आगे बढ़ते हैं, पत्ता, जो पेड़ के पत्ते लाते हैं, कहते हैं सब किसका पत्ता बड़ा है, तो कहते हैं सर नीम का छोटा है, लेकिन नीम का छोटा है लेकिन बबूल के पत्ते से बड़ा है, इमली के पत्ते से बड़ा है, लेकिन आम के पत्ते से छोटा है, और आम का पत्ता जो है वो बरगद के पेड़ छोटा है। ऐसे जब बच्चे पत्तों में जब डिफरेंस बताते हैं, इसका मतलब वो एरिया की अवधारणा को समझ रहे हैं, उनके दिमाग में एरिया की अवधारणाएं बैठ रही हैं, और यही आपका एकमात्र उद्देश्य है। नोटबुक कॉपी रखना, किसी की छोटी वाली होती है, किसी की बड़ी कॉपियां होती हैं, इस बात को उस बच्चों को परिचित कराना आदि विभिन्न वस्तुओं की सहायता से सबसे पहले हम उनके क्षेत्रफलों में तुलना करा सकते हैं, और इसके लिए यह एग्जाम्पल सबसे बेस्ट होगा। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? किसी को डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकता है, क्योंकि मेरा उद्देश्य केवल केवल आपके सिलेक्शन के लिए पढ़ाना है, इसलिए एकदम आराम से पढ़िए, कॉन्सेप्ट को क्लियर करते चलिए। अगर एक बार आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है, भविष्य में ऐसे प्रश्न से कभी दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तब तक के लिए रुके रहिए, हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ रहे हैं। कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं। लाइव क्लास चल रही है E-Learning With Durgesh की तरफ से। देखिए आपके सामने छोटा सा प्रश्न है और उम्मीद कर रहे हैं आपको दिखाई भी दे रहा होगा। अगर आपको दिखाई दे रहा है तो उम्मीद कर रहे हैं आप इसको प्रश्न को जवाब भी देना पड़ेगा। कह रहा है कि जब राजन के सामने शाब्दिक समस्याएं आती हैं तो प्रायः पूछता है, मैं जमा करूं या घटाऊं, मैं गुणा करूं या भाग दूं। इस तरह के प्रश्न बताते हैं कि उसे क्या चीज समझ में नहीं आया।
फटाफट कमेंट करके बताएं। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट बताएं। जैसे दे दिया जाए कि राम के पास बारह केले थे, उसमें कितना और मिला दे कि अब उसके पास पंद्रह केले हो जाए। तो जब शाब्दिक प्रश्न आते हैं तो बेचारा समझ नहीं पाता कि जोड़ें कि घटाएं, गुणा करें कि भाग करें। जरा आप कमेंट करके बताइए कि राम के पास बारह आम थे, उसमें कितना आम और मिला दे वो पंद्रह आम हो जाए, इसमें जोड़ना है कि घटाना है। ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए राजन को किस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। तो आइए इसके बारे में हम लोग तथ्यों को समझते हैं और अपने विकल्प की तरफ भी आगे बढ़ते हैं। सभी लोग फटाफट जुड़िएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अगर हो सके तो। यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ हम देखेंगे कि इसका मतलब राजन को, राजन की भाषा समझने में कठिनाई होती है। जी नहीं, वो भाषा तो समझने में उसे कठिनाई नहीं हो रही है, उसे भाषा को समझने में कठिनाई नहीं हो रही है। राजन कक्षा में बाधा डालने का अवसर खोजता है। जी ऐसी बात नहीं, क्योंकि उसके सामने तो समस्या है, जैसे आप लोग के सामने समस्या आ रही है। ठीक है, कुछ लोग कहेंगे जरूरी, कुछ लोग कहेंगे जरूरी नहीं, लेकिन आपको सिलेक्शन जरूरी है और कुछ भी जरूरी नहीं है। अगर उससे ज़्यादा कोई जरूरी है तो बताइए। ठीक, राजन जोड़ और गुणा नहीं कर सकता, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि वो ये कर पा रहा है, ये बता दे रहा है वो फिफ्टीन है, लेकिन कह रहा है कि एक टोकरी में अगर तीन आम हो तो ऐसी पांच टोकरी में कितने आम है वो नहीं कर पा रहा, लेकिन इस तरह के सवाल को कर ले रहा है। इसका मतलब है कि जो राजन है, जो राजन है वो क्या कर रहा है, उससे संख्याओं के संक्रिया को समझ में नहीं आता कि कब जोड़ना है, कब घटाना है, कब गुणा करना है, ठीक, और कब भाग करना है। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? तो हमने और आपने यहाँ पे एक चीज़ सीखा कि राजन को जो सबसे ज़्यादा समस्या आ रही है, जो दिख रही है, जो राजन महसूस कर रहा है, वो यह देख पा रहा है कि संक्रियाओं को नहीं समझ पा रहा है। ठीक, उम्मीद करता हूँ ये सब तथ्य जो थे वो आपको क्लियर हो गए होंगे, आपको पूरी तरह से समझ में आ गए होंगे। अब हम इनके आधार पर आगे के तथ्य को पढ़ेंगे। ठीक, अगला प्रश्न आपके है, भिन्नों का योग पढ़ाते समय शिक्षक कोई शिक्षक है, आ, नीचे भिन्न दिया गया है एक बटे दो प्लस एक बटे तीन। बच्चों की त्रुटि मिलती है कि बच्चा क्या करता है, एक बटे दो प्लस एक बटे तीन को एकदम जोड़ देता है, क्या वो एक एक दो और तीन दो पाँच जोड़ देता है। इस स्थिति में शिक्षक को उपचारात्मक कार्य के लिए क्या करना चाहिए? तो जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं वो कमेंट करके बताएं उन्हें क्या करना चाहिए। सभी लोग फटाफट कमेंट करें। और ऐसा प्रश्न आपके सीटेट में दो से तीन बार पूछा है कि भिन्नों की अवधारणा पढ़ाने से पहले ऐसे प्रश्नों को पढ़ाने के लिए प्रत्येक भिन्न के परिणाम समझने में जी नहीं, क्योंकि बच्चों को अगर एलसीएम की समझ है तो ये पे पाँच ना करता, वो दो तीन का एलसीएम निकलता। यहाँ पे बच्चों के अधिक अभ्यास करे, अधिक से अधिक हस्तक्षेप करना चाहिए। यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, वह आपका दूसरा होगा, माने विकल्प बीस का राइट आंसर होगा। माने बच्चों को भिन्न पढ़ाना है तो भिन्न पढ़ाने से पहले, ठीक, भिन्न पढ़ाने से पहले हमें क्या करना पड़ता है, हमें बच्चों को एलसीएम की अवधारणा को समझाना होगा। ये सीटेट ने प्रश्न पूछा, केवीएस के इंटरव्यू में पूछा था, अगर कोई अध्यापक है और बच्चों को भिन्न पढ़ाना है तो उस समय उसके पहले आप क्या पढ़ाएं? आपने स्पष्ट कहना है कि भैया जी अगर हमें भिन्न पढ़ाना है तो उसके पहले हमें एलसीएम पढ़ना है। तो यह बात आप लोग को अच्छी तरीके से जानते रहना होगा। ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे हम देखेंगे कि एनसीएफ 2005 यह मानता है कि गणित में सोचने और तर्क का एक निश्चित तरीका निहित होता, सही बात है। उसमें से दिए गए कथन में चुनिए जो उपरोक्त सिद्धांत का पालन नहीं करता, जो उपरोक्त सिद्धांत का पालन नहीं करता, मतलब इसमें तीन सही है एक गलत है, वही आपको बताना है कौन एनसीएफ 2005 का पालन नहीं करता। तो देखिए कैसे, कक्षा के लिए चुने गए क्रियाकलाप अभ्यास है तो सही है, तो पालन करता है। ये जो कक्षा के लिए हमें क्या क्रियाकलाप चुनना है, अभ्यास चुनना है, अलग अलग है, बच्चों की मनोदशा को देखते हुए है। फिर क्या आगे, पाठ्य पुस्तक में वस्तु सामग्री को लिखने का तरीका ये भी सही है, उसे पढ़ाने की विधि ये भी सही है, लेकिन यहाँ पर एक गलत है कि आंशिक प्रश्नों को हल करने के लिए क्या करना, सूत्र बताना। ये क्या होगा, सूत्र। तो मैंने आपको पहले बता दिया है कि एनसीईआरटी एनसीएफ 2005 ये कहता है कि बच्चों को सूत्र नहीं लिखवाना है, सूत्र नहीं रटाना है, सूत्र नहीं पढ़ाना है, कंठस्थ नहीं कराना है, याद नहीं कराना है, स्मरण नहीं कराना है। तो ये बातें जानते रहेगा क्योंकि इसमें हमें नकारात्मक विकल्प का चयन करना था, जो हमारा दिए गए प्रश्न का उपयुक्त विकल्प में से बी अर्थात दूसरा इसका सही और राइट आंसर था। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके होंगे। अब हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, किसी कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, क्योंकि अपने पेड क्लास में अगर आपने पढ़ लिया है और अगर इन तथ्यों को नहीं समझा तो कहीं ना कहीं हमें और आपको आगे चलकर दिक्कत हो सकती है। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अब अगले प्रश्न की तरफ। कोई दिक्कत नहीं है ना किसी को, हो तो आप पूछ सकते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अच्छा गणितज्ञ होने के लिए क्या जरूरी है। बताइए आप लोग सभी लोग फटाफट कमेंट करके, एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए क्या जरूरी है।
यहाँ पे हमें देखना है कि एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए जरूरी है। आइए हम लोग देखते हैं क्या क्या चीज़ें एक अच्छा गणितज्ञ होने के लिए जरूरी है। बहुत जल्दी सवालों को हल करना, ना ना, ये तो कोई जरूरी नहीं है। फिर कह रहा है अधिकतर सूत्र याद करना, मैंने आपको पहले बताया सूत्र भी नहीं याद करना है। उत्तर देने की तकनीकी निपुणता ये भी नहीं है। जब ये सभी चीज़ें नहीं है तो क्या क्या चीज़ होनी चाहिए? अब आपको स्पष्ट हो गया होगा, इसका विकल्प तो ये है सभी अवधारणाओं को समझना, जो अवधारणा है उन्हें अच्छी तरीके से समझ जाना, लागू करना और उनमें संबंध बनाना, ये हमें और आपको समझना होगा। मतलब दिए गए प्रश्न का उपयुक्त विकल्प ए इसका राइट आंसर होगा, ए इस प्रश्न का सही जवाब होगा। क्या आप लोग को समझ में आ गया? जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे थे, ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अब अगले प्रश्न की तरफ। अच्छा गणितज्ञ होने के लिए अवधारणा को समझना, क्या अवधारणा है इसमें, कैसे लागू होगा, इसके संबंध को बताना, ये हमारे और आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण थी। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने और आपको साफ दिख रहा होगा कि कक्षा पांच के विद्यार्थियों को समतल आकृतियों के क्षेत्रफल की संकल्पना किसके द्वारा परिचित कराया जा सकता है। बहुत ही आसान प्रश्न है और आप चाहेंगे तो इस प्रश्न का जवाब आप जरूर दे लेंगे। बताइए, इसको मैंने भी कुछ देर पहले पढ़ाया था और अगर आपने मेरी बात को गौर से पढ़ा होगा, अगर इस क्लास को ध्यान से पढ़ा होगा, आप इसका जवाब तुरंत जवाब दे लेंगे। माने तुरंत, माने बिना समय गंवाए आप इस प्रश्न का उत्तर आसानी से बता लेंगे। बताइए आप लोग सभी लोग, कक्षा पांच के विद्यार्थियों को समतल आकृतियों के क्षेत्रफल की संकल्पना से किसके द्वारा परिचित कराया जा सकता है? आइए मैं आपको बताऊं, एक एक करके मैं विकल्प को हल बता रहा हूं। आयत की लंबाई चौड़ाई का पता लगाना, सूत्र का प्रयोग करना। मैंने आपको पहले बता दिया कि जहां पर सूत्र आ जाए उसे तुरंत गलत कर दीजिए। फिर यहाँ पे क्षेत्रफल का सूत्र, ये भी गलत। आकृतियों की क्षेत्रफल की गणना करना, वर्गों की गणना करना, ये भी गलत। मैंने आपको बताया कि विभिन्न आकृतियों की तुलना करना, जैसे हथेली की तुलना करना। जैसे अगर आप कक्षा में पढ़ा रहे हैं तो बच्चों की हथेली और आपकी हथेली में अंतर होगा। बच्चों से पूछेंगे किसकी हथेली बड़ी है, राम, श्याम, मोहन, गीता, सीता, रीता, तो किसकी छोटी किसकी बड़ी, तो बच्चे तुलना करके बताएंगे। पेड़ की पत्तियों से किसकी पत्ती छोटी है, किसकी पत्ती बड़ी है, तो उनके जो आकार का तुलना वो बता लेंगे। तो धीरे धीरे वो जो क्षेत्रफल की अवधारणा है वो उससे क्या होते हैं, परिचित होते चलते हैं। पेंसिल किसकी छोटी है, किसकी पेंसिल बड़ी है। तो इस प्रकार हम बच्चों के अंदर जो क्षेत्रफल की अवधारणा है, जो क्षेत्रफल की संकल्पना है, वो अच्छी तरह से हम उनके अंदर स्पष्ट रूप से बता पाते हैं। इस प्रकार दिए गए प्रश्न का जो सबसे सही उत्तर होगा वो क्या होगा, चौथा राइट आंसर होगा। तो आप लोगों ने, जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर चौथा बताया था, एकदम सही बताया था, राइट आंसर था आपका। हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ और उन तथ्यों को भी पढ़ेंगे और स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे। कोई डाउट है किसी को तो पूछ सकता है। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। किसी कोई दिक्कत हो तो पूछ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है ना?
अगला प्रश्न आपके सामने है, गणित में गणना से संबंधित कौशल को किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? बताइए, गणना कौशल को बढ़ाने के लिए कौन सी विधि का प्रयोग करेंगे आप भाई? सभी लोग बताएं कि गणित में गणना से करने संबंधित कौशलों को किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? आसान प्रश्न है, बताइए आप लोग, सभी लोग फटाफट जवाब दें। आइए हम इसको अच्छे से डिफाइन करते हैं। बात को समझना ही हमारे लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। गणित में गणना संबंधित कौशल बढ़ाने के लिए केवल एल्गोरिथम का वर्णन करना जी नहीं, हमने आपको पहले बताया बच्चों को तथ्यों परिभाषाओं से दूर रखना है, संकलनात्मक ज्ञान देना इसे भी दूर रखना है, संकल्पना और प्रक्रियाओं को स्पष्ट करने के बाद अधिक अभ्यास कराना, ये तो कुछ हद तक सही है, कुछ हद तक सही है। फिर कह रहा है कि कक्षा में अभ्यास हेतु क्रियाशील गतिविधि का आयोजन करना, जी हाँ, ये सबसे राइट आंसर आपका है कि जो कक्षा है आपका उसके अंतर्गत क्रियाशील गतिविधि करना, माने जो गतिविधि करें उसमें क्रियाशीलता हो। तो क्या आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया जो लोग लाइव देख रहे थे? सारे कॉन्सेप्ट साथ साथ समझ में आ गया आपको ना। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। माने क्या था, कक्षा में अभ्यास तो क्रियाशील गतिविधि करना, क्रियाशीलता होनी चाहिए, बच्चों भी उसमें सक्रिय भागीदारी निभाए, नहीं तो वो गतिविधि कोई मतलब नहीं, शून्य जैसा हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कक्षा तीन के विद्यार्थियों को लंबाई की विभिन्न इकाइयों को पढ़ाने के लिए शिक्षक निम्नलिखित सामग्री कक्षा में लेकर जाएगा। एकदम आसान प्रश्न है और आप चाहेंगे तो इस प्रश्न का जवाब जरूर दे लेंगे। अगर आपको कक्षा तीन के कक्षा में पढ़ाना है, लंबाई की विभिन्न इकाई पढ़ानी है, उसमें से कौन सी सामग्री आप लेकर कक्षा में जाएंगे? कक्षा तीन की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। इस समय बच्चे की उम्र नौ साल है, बच्चे की अगर उम्र पूछता तो नौ साल करते हैं। यहाँ पे कक्षा तीन के विद्यार्थियों को लंबाई की विभिन्न इकाइयां पढ़ाने के लिए शिक्षक को निम्नलिखित सामग्री को लेकर जाएगा। आइए इस विषय पर हम लोग थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं और जानने का प्रयास करते हैं। कह रहा है कि सेंटीमीटर वाला रूलर नापने वाला टेप, जी नहीं, क्यों? क्योंकि हमें कोई भी मानक इकाई का प्रयोग नहीं करना। विभिन्न इकाइयों के संबंधित चार्ट, ये भी अभी नहीं, क्योंकि कक्षा तीन की बात हो रही है। नापने वाली टेप जिसकी यहाँ पे आइए, इसका जो राइट आंसर होगा ए होगा। ए वाले सभी सही हैं कि विभिन्न लंबाई और इकाई वाले रूलर, फुट्टा, नापने वाली छड़, नापने वाली पट्टी जो वास्तुकार द्वारा प्रयोग में लाई जाती है। माने आपने देखा होगा कि आपके स्कूल में जहाँ पे आप रहते हैं एक बड़ा सा ऐसे दीवार बनी होती है और वहाँ पर क्या दिया होता है, लंबाई का मानक दिखा होता है।
उसके साथ साथ हमें इन सभी का प्रयोग करना है। जो बच्चे देखते हैं, जो वास्तुकार बनाते हैं, जो कपड़ा सिलने वाला नापता है, ऐसे लेकर जाए माप जो बच्चे देखें, समझे और जानते हैं, उससे उनके अंदर क्या होगी, जिज्ञासाएं जन्म लेंगी। और हमारा और आपका एकमात्र उद्देश्य है कि बच्चों के अंदर जिज्ञासाओं को उत्पन्न करना। और जब ऐसा करने में आप सफल हो जाएंगे तो एक अच्छे शिक्षक हो जाएंगे और आपकी कक्षा में बेहतर स्कोर होगा और सभी को गणित समझ में आना शुरू होगा। ठीक है, इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उम्मीद करते हैं कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न है, कक्षा तीन के बालकों को संख्या पद्धति पढ़ाने का क्या उद्देश्य होगा? तो सभी लोग फटाफट कमेंट करेंगे और कमेंट करके जवाब देंगे। सभी लोग फटाफट कमेंट करें कि कौन से विकल्प को ताला लगाया जाए, कौन से विकल्प को सही माना जाए, बताइए फटाफट सभी लोग। हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या होगा। कक्षा तीन के बच्चों को और आपको संख्या पद्धति पढ़ानी है, तो उसके लिए सबसे जो उपयुक्त चीज है उन्हें संख्याओं को सैकड़ा दहाई इकाई के रूप में देखना, स्थानीय मान को, समर्थता को समझना। मतलब यहाँ पे अगर हम एक बात को समझें, जैसे यहाँ पे अगर पूछ दिया जाए, आपने पढ़ा भी होगा, चार दहाई, चार दहाई और बारह इकाई, बारह इकाई का मान क्या होगा? फटाफट कमेंट करके बताइएगा। ये कैसे बच्चों को समझाएंगे? चार दहाई और बारह इकाई अगर आपको समझाना है तो बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे? सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएं इसका मान आप लोग क्या दिखेंगे, बच्चों कैसे बताएंगे। तो इसके लिए चार अंक वाली संख्या का योग व्यकलन करना, ये गलत, व्यकलन माने घटाना होता है, याद कर लीजिएगा। बड़ी संख्या को पढ़ने में कौशल प्रवणता ये भी नहीं है, छह अंकों तक गणना करना ये भी नहीं है। तो चार दहाई का मतलब, दहाई का मतलब दस होता है, चार गुणे दस प्लस बारह इकाई माने बारह गुणे एक, तो हो जाएगा चालीस प्लस बारह तो बराबर ही हो जाएगा फिफ्टी टू। तो यही समझ को बताने का यहाँ पे प्रयास किया जा रहा है। माने संख्याओं के इकाई, दहाई, सैकड़ा के समूहों में देखना, उनके अस्थायी मान के सार्थकता को जानना। इसलिए यहाँ पर दिए गए प्रश्न का जो राइट आंसर होगा यहाँ पे वो डी इसका या चौथा इसका सही जवाब होगा। क्या आपको समझ में आ गया? जो इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं या कमेंट करके बताएं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि कैसे हुआ। तो मैंने एक एग्जाम्पल के माध्यम से मैंने आपको प्रश्न अच्छे से क्लियर करा दिया। कोई डाउट हो तो आप जरूर पूछिएगा, क्योंकि आपका उद्देश्य सिलेक्शन लेना है, आपका उद्देश्य टाइम पास करना नहीं। तो तथ्य को समझिएगा और उसे अच्छे से जानने का प्रयास करिएगा। ठीक है, हाँ आप लोग का सही जवाब आ रहा है। ठीक, हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ रहे हैं।
अगला प्रश्न है, सबसे उपयुक्त व्यूह रचना जिसका प्रयोग धनराशि के योग की कुशलता को आत्मसात करने के लिए किया जा सकता है। जल्दी से फटाफट कमेंट करिएगा। यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि सबसे उपयुक्त जो व्यूह रचना होती है जिनका प्रयोग धनराशि की योग की कुशलता को आत्मसात करने के लिए किया जाता है, उनमें सबसे जैसे इसके लिए क्या किया जाए, प्रतिरूप का प्रयोग किया जाए, सूचनाओं का संप्रेषण करना जाए, या बहुत सारे सवाल करना चाहिए। जी नहीं, आपके भूमिका निर्वाह उनको क्या करना चाहिए, बच्चों को छोड़ देना चाहिए कि जाइए अच्छा आप लोग समझ के करिए, हल करके दिखाइए, हल करके बताइए। इसलिए हमें क्या करना किसी धनराशि की योग की कुशलता के लिए। अच्छे बताइए कि राम राम के पास सौ रुपया है, मोहन के पास तीन सौ रुपया है, तो कुल कितना हुआ, तो हमने क्या कहा चार सौ रुपया। इसके लिए हमने रोल प्ले किया, एक मॉडल प्ले किया, इसलिए यहाँ पर आपका उत्तर जो होगा वह ए इसका राइट आंसर होगा। मन आत्मसात करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो बच्चे हैं उनमें स्वयं प्रयोग करना पड़ेगा, उनके अंदर स्वयं अभ्यास के गुण डालने पड़ेंगे। इसलिए इस प्रश्न का दिया गया जो उत्तर होगा वो ए इसका राइट आंसर होगा, ए इसका सही जवाब होगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सभी लोग को समझ में आ गया होगा, और आपको समझ में आ गया होगा तो इसको लाइक करने के बाद शेयर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा दीजिएगा। आपसे जितनी जिम्मेदारी मेरी उतनी जिम्मेदारी आपकी भी है। और E-Learning With Durgesh पर जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टेलीग्राम पे आप Durgesh Sir सर्च करके E-Learning With Durgesh पर जुड़े रह सकते हैं, बिना स्पेस के Durgesh Sir सर्च करेंगे, वैसे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक भी होगी। और ऑनलाइन_क्लास और नोट्स के लिए 6306344367 पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास, नोट्स, पीडीएफ सभी चीज़ें आपको उपलब्ध हो जाएंगी एनसीईआरटी पैटर्न पर। बाकी चीज़ें हमारे फेसबुक पेज, Instagram, Twitter E-Learning With Durgesh से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। आज की क्लास यहाँ पे खत्म होती है, फिर मिलते हैं अगले क्लास में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। वीडियो को शेयर करिएगा, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब करके नहीं रखा हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के भी रखिएगा। और डेली मिलते हैं फिर, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।